बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे हैं Python backend web development programming और आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे writing files in Python, how to write file in Python. Writing files basically क्या है कि अब तक हम क्या कर रहे थे कि ये फाइल रीड हो रही थी ओनली, ठीक है। इसमें हम क्या Python की मदद से अपनी मदद कुछ लिख भी सकते हैं? हाँ ऑफ कोर्स। तो फिर राइटिंग कैसे की जाए, तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे कि जैसे हमारे पास नॉर्मली क्या था, मैं वही सेम बना लेता हूँ, count file, count underscore file equal और ओपन मैंने किसको करना था, countries dot T X T. And second parameter हमारे पास क्या था, सेकंड पैरामीटर हमारे पास था रीड, आर रीड के लिए, ठीक है। तो वही चीज अब मैंने क्या करनी है, राइट करनी है, तो फिर उसके लिए हमारे पास यूज होगा डब्ल्यू, ठीक है। कि पहले हमने जो है वो आर की मदद से रीड कर रहे थे, अब हमने राइट करना है, तो फिर यहाँ पे इसको सिंपली मैंने कर देना है डब्ल्यू, ठीक है। तो इससे ये अब राइट हो पाएगा हमारे पास हमारे प्रोग्राम Python के अंदर। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, फाइल्स डॉट राइट हमारे पास फंक्शन आता है डॉट राइट के नाम का। इसकी मदद से मैंने लिखना क्या है इसके अंदर वो हम लिखेंगे। सपोज कि मैं इसके अंदर लिख रहा हूं this is a new line, ठीक है, this is a new line, ये न्यू लाइन है हमारे पास। अब मैं जब इस प्रोग्राम को रन करूंगा ना तो एक छोटा सा मसला आएगा, मैं आपको दिखाता हूँ। प्रोग्राम मेरे पास सक्सेसफुली रन हो चुका है क्योंकि मैंने कोई चीज प्रिंट नहीं करवाई तो वो प्रिंट नहीं हो रही, ठीक है। मगर मैं इसको चेक करवाऊंगा यहाँ पे, देखिए ये हमारी कंट्रीज नाम की फाइल थी जिसमें हमारे पास चार लाइंस थे। जब मैंने इसके अंदर न्यू टेक्स्ट लिखा तो वो क्या हो गया, वो ओवरराइट हो गया, ठीक है। यानी कि पहले आपके इस पर्टिकुलर फाइल के अंदर जो कुछ भी था वो हो गया ओवरराइट, ठीक है। क्योंकि ये जो सिंपली डब्ल्यू से हम कोई फाइल ओपन करते हैं ना, ये अगर अब इस वक्त तो मेरे पास countries dot T X T file मौजूद है इस, इस Python क्लास नाम के फोल्डर के अंदर ना, मगर ये फाइल क्रिएट करने का भी काम करता है, ठीक है। अब इस नाम की क्योंकि फाइल ऑलरेडी मौजूद थी तो वो ओवरराइट हो गई, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इस तरह रन करूं new file dot T X T, ठीक है, और मैं सिंपली इसको रन करना चाह रहा हूं तो ये रन हो गया। देखिए मेरे पास new file dot T X T बन चुका है फोल्डर के अंदर, यहाँ पे अवेलेबल आ गया। तो ये यानी कि राइट का भी काम करता है, न्यू फाइल क्रिएट करने का भी काम करता है। पर क्योंकि हमारे पास countries.txt नाम की फाइल ऑलरेडी अवेलेबल थी तो इसने क्या कर दिया, उसको ओवरराइट कर दिया। अब जो हमने टेक्स्ट इसके अंदर यहाँ पे जो है लिखा था वो क्या हो गया, ओवरराइट हो गया हमारे पास, ठीक है। तो ये तो है मसला हमारे पास, ठीक है। तो इसका एक हल है। हल क्या है कि अब यहाँ पे W की जगह अपेंड यूज होगा। अपेंड मींस कि जो टेक्स्ट ऑलरेडी अवेलेबल है भाई वो भी रहे और फिर साथ में न्यू टेक्स्ट हम जो लिखना चाह रहे हैं वो भी आ जाए, ठीक है। तो उसके लिए सपोज काउंट फाइल डॉट राइट और मैं इसके अंदर लिखना चाह रहा हूं कि this is another line, ठीक है। ये अगेन एक यानी कि एक न्यू लाइन है जो मैं इसमें लिखना चाह रहा हूं। तो मैं जब इसको रन करूंगा तो मैं वापस कंट्रीज नाम के, अब देखें यहाँ पे आ गया, ये सक्सेसफुली आ चुका है। अब मैंने न्यू लाइन अगर न्यू लाइन पर ही चाहो चाहता हूं कि यहाँ नीचे आ जाए तो फिर उसके लिए मुझे प्रोग्राम को बताना पड़ेगा कि भाई बैक स्लैश एन लगाओ, ठीक है, यानी कि एक न्यू लाइन करो, फिर ये चीज प्रिंट करो वहां पे, ठीक है। तो इस तरह से मैंने अपने प्रोग्राम को ये चीज बतानी पड़ेगी। तो वंस अगेन मैं इसको रन कर रहा हूँ जब, तो ये अगेन रन हो गया और अगेन अब देखें जो ये चीज़ है ये न्यू लाइन पे आ गई। तो इस तरह से हमारे पास जो है वो फाइल्स के अंदर हम लिख सकते हैं with the help of Python. अब सपोज कि मैं एक और काम कर रहा हूँ, ठीक है, और काम क्या कर रहा हूँ कि जैसे कि मेरे पास क्या है, फाइल है with the name of what app dot py, यानी Python की ये फाइल है। मैं एक न्यू Python की फाइल, एक दूसरी Python की फाइल भी बनाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो मैं वापस इसको एक ही जगह डब्ल्यू कर देता हूँ, ठीक है। ठीक है, मैं न्यू फाइल बना रहा हूँ with the name of new dot, मैं इसको पाई कर देता हूँ, ठीक है। न्यू डॉट पाई एक न्यू फाइल मैंने क्रिएट की है, क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। और ये लाइन मैं हटा देता हूँ फिलहाल। अब मैं जब इस अपने प्रोग्राम को रन करूंगा देखिए मेरे पास एक न्यू Python की फाइल जनरेट हो चुकी है सक्सेसफुली। अब मैं इसी Python की फाइल में लिखना चाह रहा हूँ, तो मैं कैसे लिखूंगा कि जो मेरे पास वेरिएबल है डॉट राइट, और इसके अंदर मैं अब जैसे Python की फाइल में लिखा जाता है मैं प्रिंट करना कराना चाह रहा हूँ कोई चीज़, ठीक है, तो मैं इस तरह से यहाँ पे क्या करूँगा कि once again and this is a new file, this is a new Python file. अब एक और एरर आ रहा है कि मैंने बिल्कुल शुरू के लेक्चर्स में जब हम स्ट्रिंग्स पढ़ रहे थे तब मैंने एक चीज़ बताई थी कि अगर हम वंस अगेन अंदर कोई सिंगल कोटेशन यूज करना चाह रहे हैं तो उससे पहले हमें इस तरह से स्लैश लगाना होगा और यहाँ पे भी इस तरह से स्लैश लगाना होगा, ठीक है। तो अब हमारे पास वो एरर ख़त्म हो चुका हो चुका है जो आ रहा था कि बार बार जो है वो सिंगल कोटेशन यूज़ करने की वजह से ये स्ट्रिंग ख़त्म हो रहा था, तो वो हमारे पास एरर ख़त्म हो गया। मैंने रन किया, ठीक है, मैं इस फाइल के अंदर आ जाता हूँ, देखें यहाँ इसमें यहाँ पे सक्सेसफुली ये चीज़ है, और मैं एक बार रन करना चाह रहा हूँ दिस वन, ये फाइल मैं रन करना चाह रहा हूँ अपने पास, मैं सी एल एस कर देता हूँ एंड रन। तो ये फाइल मैंने ओपन कर दी, तो देखिए सक्सेसफुली इस फाइल में this is a new Python file आ चुका है, ये सक्सेसफुली काम कर रहा है। अब देखिए मैं इस फाइल के अंदर काम कहाँ से करवा रहा था, ऐप डॉट पाई जो हमारा ओरिजिनल फाइल था वहां से करवा रहा था, ठीक है। तो इस तरह से Python के अंदर न्यू फाइल्स जो हैं वो बनाई जा सकती हैं और उसके अंदर हम जो भी चीज़ चाहें लिखवा सकते हैं। पर अगर हम चाह रहे हैं कि ऑलरेडी जो चीज़ हमारे पास ऑलरेडी उस फाइल के अंदर जो टेक्स्ट अवेलेबल है वो ख़त्म ना हो, बल्कि उसके साथ ही हम जो है न्यू टेक्स्ट उसमें लिखना चाह रहे हैं, तो फिर अपेंड यूज होता है, डब्ल्यू की जगह फिर उसको ए कर दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास Python के अंदर हम फाइल्स रीड करवाते हैं, तो इस एंड राइट करवाते हैं, ठीक है। तो इस लेक्चर के अंदर यहाँ तक इतना ही, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।